क्या देखी हो कितना चम्मच भरा हूँ मैं?
हाँ तो दोस्तों, आज मैं बना रहा हूँ अपने घर का खाना और मेरी पत्नी मेरे पीछे इसलिए खड़ी है ताकि ये देख सके कि कहीं मैं सब्जी को पीला करने के लिए इतनी हल्दी न डाल दूं
कि सब्जी सब्जी कम लगे अब पीलिया का मरीज ज्यादा लगने लगे। अरे तो चलते हैं एक दिन पीछे, जहाँ से इस बावरे के बावर्ची बनने की शुरुआत हुई थी।
तो बात ऐसी है कि आज navratri का पहला दिन है, इन्होंने उपवास रखा था, खाना बनाया था मेरे लिए।
हाँ।
पूरा झूठ है ये। ए कलम वाली बाई, कलम वाली बाल नहीं, लंबे लंबे बाल वाली बाई। झूठ मत बोल, खाना बनाया था नहीं बनाया था, सच सच बता।
बनाया था ना।
क्या बनाया था?
साबूदाने की खिचड़ी।
तो साबूदाना की खिचड़ी खाता है वो आदमी जिसने उपवास नहीं रखा।
तो ये जो अपने बालों में रोड रोलर फेर रही हैं, इन्होंने और घर की सभी महिलाओं ने उपवास रखा है, तभी मुझे भी बस उपवास वाली चीजें खाने को मिली हैं।
इसलिए मैं लोग को बोल रहा हूँ कि कल का खाना मैं बनाऊं।
ओ भाई साहब, तो खाना बनाने की परमिशन लेने के लिए मैं मम्मी के पास गया, लेकिन मम्मी ने ना तो हाँ बोलिया ना ना बोलिया। मम्मी ने बोलिया ओ छोरे सुन, क्या क्या बनाना है।
कढ़ी बनेगी, रायता बनेगा, सब्जी बनेगी भिंडी के।
तो मम्मी की बात सुनकर मुझे ऐसा लगा कि मम्मी से बोलूं कि मम्मी टीवी में मैं खाना खजाना देखता था, लेकिन असली में मुझे खाना खाना और खाना खुजाना आता है बस।
है, तो हजारों मुसीबतों के बाद भी मैंने सोच लिया था कि
मैं बनाऊंगा कल का खाना। डिसाइड हुआ, कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया जाए।
तो ये तो डिसाइड हो गया कि कल का खाना मैं बनाऊंगा, लेकिन दिक्कत ये हो गई कि मेरे दिमाग की लाइब्रेरी में खाना बनाने की एक भी रेसिपी नहीं थी। हाँ, खाना मंगाने की बहुत सारी थी।
बड़ी टेंशन खड़ी हो गई, तो ऐसा लग रहा है जैसे बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमारी हमारे हाथ में आ गई।
चिंता मत कीजिए, ये कोयल की नहीं कोयला की आवाज़ है, यानी कि हम। तो ये अगले दिन की सुबह के 10 बजे का समय है। वाइफ मेरे पास मैगी लेकर आई नाश्ते के लिए। अब बोले कि चलिए मम्मी ने बुलाया है, अगर आपको खाना बनाना हो तो बनाइए, नहीं तो मम्मी को तो सब रटा हुआ है, वो तुरंत 10 मिनट में बनाकर रख देंगी।
दो थे।
तो जब मैं किचन में पहुंचा तो मैंने देखा वाइफ कढ़ाई से मैगी बाहर निकाल रही थी और मम्मी के हाथों में दो प्लेट थे, एक में कटी हुई भिंडी थी, दूसरे में कटी हुई आलू थी। मैंने मम्मी से बोला, मम्मी क्या मुझे बस उद्घाटन के लिए कैंची लेके आना था यहाँ पे?
जब मैंने कल कह दिया था कि मैं बनाऊंगा खाना,
तो बनाओ ना, तुम कह दिया था तो।
तुम कह दिया था। अंग्रेज अंग्रेज हो क्या आप, किस तरह से बात करती हो, तुम कह दिया था तो।
मैं तो
मैं अब कब खाना बनाऊंगा, मेरे ढाई किलो के हाथ नहीं है तो क्या हुआ, मैं ढाई किलो की लौकी तो ला सकता हूँ।
बनाते बनता नहीं है, मैं खाना बनाऊं हाँ तो बनाओ।
मुझसे बनता नहीं है, किसने कह दिया? मैं एक नंबर का खाना बनाता हूँ।
तो बात ये थी कि मैंने कहा था इनसे कि आज मैं खाना बनाऊंगा, बोला भी था, लेकिन फिर पता नहीं आलू प्याज और बाकी सब चीज़ें काट के रख दी। अब आधा अधूरा खाना थोड़ी बनाऊंगा, इस तरह में मेरा जो हुनर है वो पूरा पूरा कैसे निखर के आएगा।
हाँ, तेरे अंदर तो इतना हुनर है कि तू चूने से चना और चने से चूना बना सकता है। ये देवा तो इसलिए ना हमें दोपहर का खाना नहीं, मैं अब शाम का खाना बनाएगा।
तो अब ये डिसाइड हुआ कि दोपहर का तो नहीं, मैं अब शाम का खाना बनाऊंगा। उसके लिए मैंने किचन में एक एक्स्ट्रा बल्ब लगाया ताकि शाम को खाना अच्छा बने न बने, वीडियो अच्छा बनना चाहिए। फिर मैंने देखा कि वाइफ सब्जी काट रही थी। वाइफ को सब्जी काटते देख के मुझे याद आया कि
हे, लगता है शाम को मुझे भी सब्जी बनानी पड़ेगी। हम्म, तो मैं फ्रिज में देख लेता हूँ कि खाना बनाने के लिए क्या क्या है। हम्म?
लेकिन जब मैंने फ्रिज खोला तो देखा कि सब्जी कम और बोतलें ज्यादा भरी हैं। ऐसा लगा कि शाम को मैं मटर पनीर नहीं बोतल पनीर बनाऊंगा।
अरे साहब नहीं, मैं देख रहा हूँ कि फ्रिज में केवल बोतल ही बोतल रखी है, तो क्या बोतलों की सब्जी बनानी है?
शाम के साढ़े छह बजे या पौने सात बजे, एग्जैक्टली पता नहीं कितने बजे मैं कमरे में आया पत्नी के पास और बोला, तो चलो मैं खाना बनाना स्टार्ट कर रहा हूँ, क्या बनाऊँ मुझे बताओ।
तो वाइफ ने मुझसे कहा कि अभी तो मम्मी सब्जी लेने गई हैं,
ये आ जाए फिर। इसलिए जब तक मम्मी सब्जी लेके आए तब तक आप
आटा लगा लो,
जब तक आटा गूंथना हो तो गूंथ लो, आटा गूंथ के रख लो।
आटा गूंथ के रख लिया। मोहतरमा यहाँ से बनाइए, बताइए कि हमारे घर में गैस सिलेंडर में आटा रखा रहता है।
गैस सिलेंडर नहीं है।
बरखुरदार, तो जब मैंने घर के आटे का डब्बा खोला
तो आटे के डब्बे के अंदर से छलनी निकली। ये वही छलनी है जो पत्नियां पतियों के लिए करवा चौथ के व्रत में खरीदती हैं और फिर इससे पति का चेहरा देखती हैं। लेकिन जब यह छलनी साल भर आटे के डब्बे में डली रहती है, पत्नियां इससे आटा छानती रहती हैं, तो जब करवा चौथ के दिन पत्नियां पतियों का चेहरा इस छलनी से देखती होंगी तो सोचती होंगी
यही वो गेहूं है जिसको साल भर पीसना है।
कटोरी कहाँ है इसकी? वेयर is कटोरी?
इसी से निकालो ना छन्नी से।
छन्नी से निकालते हैं
हम्म, उसी से निकाल के उसी से छानो।
तो उससे निकालेंगे कैसे, वो तो गिरते हुए आएगा।
दिमाग होनी चाहिए उसके लिए।
देखिए, तो जो मेरी पत्नी कह रही है ना उस पर ध्यान नहीं देना है, जो मैं कह रहा हूं बस उसी पर ध्यान देना।
मन करे तो योगा भी कर लेना।
उसको छानना यार, ऐसे ना हो।
अरे यार पहले क्यों नहीं बताई तू?
तो क्या छन्नी क्या के लिए आया है? छानने के लिए है ना।
पहले तूने बोला छन्नी से निकालो।
दिखाओ, बताती हूँ।
रुको, हाँ दिमाग तुम मैं दिखाऊं, मैं बनाऊंगा।
थोड़ा थोड़ा निकाल के उसमें छानते जाओ।
तो आपने देखा कि नहीं देखा जो मैंने दिखाया? मुझे कितना नॉलेज है खाना बनाने का। सही कह रहा हूं, अगर बर्तनों के हाथ पैर होते ना तो वो कब के नौ दो ग्यारह तेरह चौदह पंद्रह हो जाते। बताना कितना लगाना, नहीं तो पता चले कि भंडारे का आटा लग जाए। तो जब मैंने वाइफ से स्वयं पूछा कि बताना कहीं आटा ज्यादा ना लग जाए, तो वाइफ ने तब तो मुझसे बोला कि
नहीं अभी लगे रहो मुन्ना भाई। और फिर बाद में
तो मैं देख लूँ आटा कितना है। ये, ये तो बहुत ज्यादा है भैया।
आप ज्यादा दिमाग ना खराब करना।
इसको रख तो मुझे उसे थोड़ी अंदाज मिलती है, आधा डाल देती हूँ ना इसमें तो क्या होगा?
पहले क्यों बोली कि इतने इतने?
डालने से।
क्या है मियाँ की वाइफ ने थोड़ा सा आटा वापस डाल दिया और फिर मुझसे बोली,
ना रही जब तक अभी ना लगाना।
कितना विश्वास है तुझ पे। आ गई मम्मी लोग।
तो मम्मी के बाजार से आती मैं समझ गया कि सब्जियां भी आ गई होंगी। तो भैंस लगाने से पहले, मतलब कि आटा लगाने से पहले मैंने मम्मी से पूछा,
सब्जी क्या क्या लाई है पहले ये बताइए।
सब्जी सब कुछ है, प्याज है, आलू है, प्याज है, ककड़ी है, भिंडी है, लौकी है, चप्पल है, जूता है।
क्या क्या सब कुछ? चप्पल है, जूता है?
तो जब मम्मी ने सब्जी के साथ चप्पल और जूता बोला तो मुझे याद आ गया कि बचपन से लेके अब तक बहुत बार चप्पल और जूता की सूखी सब्जी खाई है। <laughs>
खैर तो इस बैग में बहुत सारी सब्जियां थी, लेकिन मुझे जो बनाना था वो मेरे हाथ में देखिए लटक रही है।
लौकी की सब्जी ऐसे बनाऊंगा कि मटर पनीर का स्वाद आएगा।
हम्म।
लेकिन लौकी की सब्जी बनाने से पहले मुझे घर वालों ने कहा कि पहले आटा लगा लो। तो जब मैं आटा लगाने बैठा, लोटे में पानी लिया और लोटे से पानी आटे के ऊपर डालने लगा, तो मुझे ये डर लग रहा था कहीं मैं आटे में इतना पानी ना डाल दूं कि घर वालों को आटे की रोटियां चबाने की जगह आटे की रोटियां पीनी पड़ जाएं।
लेकिन मैं आटे के ऊपर पानी डालता गया, इतना पानी डाला, इतना पानी डाला कि आखिर वाइफ ने भी मुझसे बोल डाला,
अभी ना डालो ना, पहले कड़े हाथ से मारो।
कड़े हाथ से मारो तो कहे क्या कड़े हाथ करो, इससे कड़े थोड़ी हो पाएंगे।
वैसे मैंने आटा लगाना चालू रखा, बस वाइफ मुझे दूर से गाइडेंस दे रही थी, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं आटे के साथ बॉक्सिंग बॉक्सिंग खेल रहा हूँ। खैर आटे ने थोड़ी देर बाद वो शेप लेना शुरू किया जो मम्मी या वाइफ के लगाने पर लेना शुरू करता है। उसके बाद मैंने मोबाइल का कैमरा दे दिया साले को।
ये हमारा
ये बीच में आ जाती है वीडियो की।
तो आने नहीं देते हो।
हाँ हाँ, मैं शकल पसंद नहीं है।
तो ये आवाज़ मेरे साले की थी जो अपनी बैंड की तारीफ कर रहा है। हमको क्या, हमको तो मजा लेने से मतलब है। खैर मैंने आटा लगाना चालू रखा और फिर आटे ने अपना आखिरी स्वरूप ले लिया। बस मुझे ये लग रहा था कि मैंने आटा लगाया है कि फेविकोल बनाया है।
मैं कसम तो आटा लग चुका था। अब आटा लगाने के बाद मुझे बनानी थी सब्जी,
लेकिन सब्जी बनाने के लिए मेरे पास थी लौकी, लेकिन लौकी बनाने के लिए जो ज्ञान चाहिए था तो
वो नहीं था मेरे पास। अभी मैं लौकी की सब्जी बनाएगा, लेकिन लौकी की सब्जी बनाने से पहले बोले इसके कपड़े उतारने का, मतलब कि इसकी पहले बनियान उतारने का, शर्ट उतारने का, उसके बाद इसको काटने का, तब जाके लौकी की सब्जी बनने का। देवा बहुत मुश्किल प्रोसीजर है ये।
तो मैंने लौकी ली, प्लेट ली और छीलनी ली और फिर लौकी को छीलना शुरू किया। अब मेरे छीलने के स्टाइल को देख के ऐसा लग रहा है कि मैं लौकी को छील नहीं रहा हूँ, मैं लौकी की दाढ़ी बना रहा हूँ।
हाँ सही बोल रहा है, बस शेविंग क्रीम नहीं लगाई। हम्म?
हाँ तो लौकी को छीलने के बाद मैंने वहीं खड़ी वाइफ से बोला, बोला नहीं पूछा,
अब क्या करना, पहले काटना है।
इसको काटो ना।
अच्छा काटना है क्या? काटना है, ठीक है समझ गया।
एक मिनट, ये आपने छीला तो ये क्यों नहीं छीला?
मैंने वाइफ से पूछा कि अब क्या करना है, काटना है, क्या करना है। तो वाइफ ने मुझसे बोला कि पहले तो वही काम कर लो जो कर रहे थे, यानी कि अभी छीला नहीं है ढंग से, मतलब मेरे खाने में कमी निकाल दी गई। तो जब मेरे खाने में कमी निकाली गई तो मैंने उस कमी को दूर किया, यानी कि फिर से लौकी को छीला।
मुझे मत बताओ।
ये देखिए।
तो फाइनली लौकी को छीलने के बाद अब बारी थी लौकी को काटने की, लेकिन लौकी को काटने का मेरा अपना खुद का स्वयं का तरीका था, पर वाइफ को वो पसंद नहीं आ रहा था, तो वो मुझे बता रही थी।
इनको ऐसे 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 करके पतले पतले किनारे बना लो, फिर ऐसे ऐसे काटते हैं।
पतले पतले कर डालो।
मैं भी वो दूसरे तरीके से काट रहा हूँ।
जानी तो हमने वाइफ की बात नहीं मानी।
और इसी का नतीजा था कि लौकी को काटने के बाद भी उसे जोड़ना पड़ रहा था। भैया तो आटा लगाने के बाद और लौकी को काटने के बाद ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं किचन में नहीं जिम में घुसा हूँ।
पसीने निकल रहे थे भाई साहब, पसीने।
तो क्या कहते हैं कि अब लौकी कट चुकी है, प्याज प्याज तो मम्मी खाती नहीं है इसलिए प्याज वो डलवाती भी नहीं। कढ़ाई में प्याज और लहसुन मना है इस घर में बनना, ठीक है ये है। तो कढ़ाई में केवल डलेगी मिर्ची और जीरा, है ना मम्मी?
में तेल है।
किसने तेल?
ये जो ये डिब्बा है।
तो मैं कढ़ाई में तेल डाल रहा था, लेकिन मुझे डाउट था कि कितना तेल डालूं, तो मैंने पूछा
कितना तेल डालना है?
बहुत ना डालना आलू।
हो गया, ठीक है।
अरे भैया देखे देखे तो वो तेल डालने के बाद हमने उसमें मिर्ची डाली, मिर्ची डालने के बाद हमने उसमें लौकी डाली, लौकी डालने के बाद हमने उसमें हल्दी जल्दी जल्दी डाली। इसके बाद मुझे वाइफ सिखाने लगे कि टमाटर कैसे काटते हैं।
ऐसे कर लिया, हाँ, ऐसे ऐसे करके।
तो अभी अभी वो मेरी पत्नी मुझे सिखा के गई है कि ऐसे ऐसे काटना है।
तो आपने देखा कि मैंने कितनी अच्छी तरीके से टमाटर काटना सीखा।
अबे तो फिर तेरी वाइफ दोबारा क्यों आई थी टमाटर काटने?
अरे वो तो बस ऐसे ही टाइम पास। दूसरी तरफ मम्मी बिस्तर में लेटी आराम कर रही थी, बहन मम्मी का पाँव दबा रही थी, मैं खाना बना रहा था, बहू भी कुछ ना कुछ काम कर ही रही होगी। तो मैंने मम्मी से बोला
कैसा लग रहा है? मस्त, जिंदगी एकदम आराम से।
बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत लेबर लगे काम करोगे।
तो मम्मी से मजाक करने के बाद हम अपनी ड्यूटी पर वापस लौटे।
यहाँ पे टमाटर डालो, फिर ऊपर से सब्ज़ी
तो मैंने देखा कि लौकी तो पक चुकी है, तो मैंने लौकी के अंदर टमाटर को फेंका, ढक्कन को ढका और इंतजार करने लगा। तभी मम्मी आई और बोली कि बेटा इंतजार मत कर, लौकी की सब्जी को गैस के दूसरे चूल्हे में रखकर उसके तापमान को धीमा कर, गैस को नीचे उतार, उसमें रोटी बनाना शुरू कर।
तो मुझे खाना बनाते हुए लगभग दो से ढाई घंटे हो चुके थे। इतनी देर में तो मम्मी खाना बना देती है और हम लोग पेट में खाना खा के पचा भी लेते।
खैर मैंने आटे को चपटा करना शुरू किया, लेकिन कंफ्यूजन इस बात में हो रही थी कि मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि कब मैं रोटियों को बेलूं, कब मैं उसको तवे के ऊपर डालूं, कब तवे से निकाल के गैस के ऊपर रखूं, मतलब कि कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन। खैर इसी बीच मेरी लौकी की सब्जी पक चुकी थी, उसको मम्मी ने संभाला नहीं तो वो संभल नहीं पाती, जल जाती।
जल नहीं जाती, थोड़ी सी जल चुकी है।
वैसे दोस्तों मुझे ज़्यादा रोटियां बनाने नहीं दी गई, उसका कारण आपके सामने है, अभी नहीं, हाँ अब सामने है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो देखकर अच्छा लगा होगा, आपको हंसी आई होगी। तो यूट्यूब में vikram neha vlogs को सर्च करिए, अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और
ये देखिए कितनी मस्त रोटी फुलाई है मैंने, बस अंतर इतना है कि दूर से खड़े होकर गाल फुला के देख रहा हूँ, पास से मम्मी बना रही है।